हिंदी भाषा शिक्षण में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विद्यालय शिक्षा में हिंदी भाषा शिक्षण की आवश्यकता कि विद्यालय शिक्षा में अलग-अलग स्तरों पर हिंदी भाषा शिक्षण की क्या आवश्यकता है, क्यों बच्चों को पढ़ाई जाती है। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए। तो सबसे पहले अगर हम भाषा की बात करें तो विद्यालय पाठ्यक्रम में भाषा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थान है। क्यों है? क्योंकि भाषा विभिन्न विषयों के अध्ययन एवं अध्यापन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन है। बिना भाषा के ना आप किसी भी विषय को पढ़ सकते हैं, ना जान सकते हैं, ना लिख सकते हैं। ज्ञान विज्ञान के विभिन्न विषयों को हम भाषा के माध्यम से ही पढ़ते हैं, लिखते हैं, जानते हैं, समझते हैं। अगर हिंदी की बात करें तो विद्यालय पाठ्यक्रम में हिंदी विभिन्न स्तरों पर पढ़ाई जाती है। बच्चा जब विद्यालय जाना शुरू करता है तब से लेकर और हम कक्षा बारह तक की बात करें तो हर स्तर पर हिंदी बच्चों को अलग-अलग रूपों में पढ़ाई जाती है। अलग-अलग स्तर पर हिंदी अलग-अलग तरीके से बच्चों को पढ़ाई जाती है, सिखाई जाती है। शिक्षा के प्रत्येक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण की अलग-अलग आवश्यकता हैं, अलग-अलग महत्व हैं। अब हम जानते हैं कि अलग-अलग स्तर कौन-कौन से हैं और किस स्तर पर हिंदी भाषा की क्या आवश्यकता है। तो सबसे पहले अगर हम कक्षा एक से पाँच तक की बात करें, जिसको प्राथमिक स्तर कहा जाता है, तो कक्षा एक से पाँच तक हिंदी भाषा शिक्षण की आवश्यकता, ठीक है। क्यों आवश्यकता है? ताकि विद्यार्थी पढ़ाई जा रही सामग्री को शब्दों के माध्यम से समझ सकें, विद्यार्थी लिखित सामग्री को सही प्रकार से पढ़ सकें, विद्यार्थी अपने विचारों को, उनके मन में जो विचार हैं उसको शब्दों के माध्यम से सही प्रकार से अभिव्यक्त कर सकें, विद्यार्थियों के शब्द भंडार में वृद्धि करना, क्योंकि जितने ज़्यादा शब्द सीखेंगे उतने अच्छे से बोल सकेंगे, उतने अच्छे से लिख सकेंगे। इसके अलावा विद्यार्थियों में पढ़ने की आदत को विकसित करना, तो हिंदी के माध्यम से अलग-अलग जो कहानियां हैं, बच्चे कहानी कविता है उसका अध्ययन करते हैं, उसको पढ़ते हैं, सीखते हैं। तो इससे क्या होगा कि विद्यार्थियों में पढ़ने की आदत को विकसित करना। जब बच्चा धीरे-धीरे बच्चों को पढ़ना आ जाता है तो आप देखते हैं कि आ, बच्चा ट्रेन में सफ़र कर रहा है, बस में सफ़र कर रहा है, तो अलग-अलग किताबें देखता है। छोटे बच्चे हैं तो उनको कहानियों की किताबें ज़्यादा पसंद है, जो जंगल की जो कहानियाँ होती हैं वो बच्चों को ज़्यादा पसंद है। पंचतंत्र है, चंपक है, नंदन है, इस तरह की जो किताबें हैं बच्चों को काफ़ी अच्छी लगती हैं। तो इससे क्या है कि बच्चों में पढ़ने की आदत क्या होता है, विकसित होती है। विद्यार्थियों के उच्चारण को शुद्ध बनाना, तो हिंदी की आवश्यकता क्या है कि इसके माध्यम से जो बच्चों की जो उच्चारण होता है, उनके बोलने का तरीका होता है, लिखने का तरीका होता है, उसको शुद्ध बनाया जाता है ताकि बच्चे शुद्ध तरीके से, स्पष्ट तरीके से बोल सकें, लिख सकें।
फिर हम बात करते हैं कक्षा छः से आठ तक की। तो कक्षा छः छः से लेकर जो आठ तक इसको हम निम्न माध्यमिक स्तर कहते हैं या उच्च प्राथमिक स्तर कहते हैं। तो इस स्तर पर क्या हो सकता है कि जब बच्चा कक्षा पाँच के बाद कक्षा छः में जाता है तो कक्षा छः से आठ तक जो हिंदी भाषा शिक्षण की क्या आवश्यकता है तो इस स्तर पर बच्चों को व्याकरण का ज्ञान प्रदान कराना, ठीक है, ताकि विद्यार्थी भाषा को सही तरीके से लिख सके, सही तरीके से बोल सके, सही तरीके से समझ सके। विद्यार्थियों में स्व अध्याय की प्रवृत्ति का विकास करना मतलब खुद से पढ़ने की प्रवृत्ति का विकास करना। अभी तक तो शिक्षक बच्चों को सिखा रहा था पढ़ना, लिखना, लेकिन जब बच्चा कक्षा छः में आता है तो बच्चा हिंदी पढ़ना सीख जाता है। तो इस स्तर पर विद्यार्थियों में स्व अध्याय की प्रवृत्ति का विकास करना, विद्यार्थियों की भाषा के प्रति सौंदर्य भावना को विकसित करना। तो भाषा के प्रति सौंदर्य भावना विकसित करने का मतलब है कि जो विद्यार्थी जो भाषाई तत्व हैं, चाहे लोकोक्ति की बात करें, चाहे हम मुहावरों की बात करते हैं, ठीक है, तो इन चीज़ों को जान सकें, भाषा में अच्छी चीज़ें क्या हैं, ठीक है, अच्छे तत्व क्या हैं, इसको जान सकें, इसको समझ सकें, ठीक है। तो भाषा के प्रति सौंदर्य भावना को विकसित करना, विद्यार्थियों के शब्द भंडार में वृद्धि करना, विद्यार्थियों की लिखने, पढ़ने, बोलने और समझने की क्षमता का विकास करना, स्व स्वर और आदर्श वाचन की योग्यता का विकास करना। तो सस्वर क्या होता है कि जब आप कविता पढ़ते हैं तो एक लय में पढ़ते हैं, ठीक है, तो सस्वर जो वाचन होता है कविता पढ़ने में इस्तेमाल किया जाता है, और आदर्श वाचन जब आप गद्य की अन्य विधाएँ, जैसे आप चाहे कहानी पढ़ोगे, ठीक है, आप चाहे संस्मरण पढ़ोगे, तो जो गद्य की विधाएँ होती हैं, नाटक होता है, एकांकी होता है, तो उसके लिए आदर्श वाचन के मतलब पढ़ते समय व्याकरण के नियमों का ध्यान करना, सही प्रकार से पढ़ना, तो स्वस्वर मतलब कविता के लिए और बाकी जो विधाएँ उसके लिए आदर्श वाचन की योग्यता का विकास करना, ताकि बच्चा चाहे कविता है चाहे कहानियाँ उसको सही तरीके से पढ़ सके, सही तरीके से बोल सके, सही तरीके से उच्चारण कर सके। उसके बाद जब बच्चा कक्षा नौ में जाता है तो कक्षा नौ से लेकर दस तक हिंदी भाषा शिक्षण की क्या आवश्यकता है, तो विद्यार्थियों के शब्द भंडार में वृद्धि करने के लिए आवश्यकता है, विद्यार्थियों में पाठ के रस भाव को समझने ग्रहण करने की क्षमता का विकास करने के लिए कि पाठ जो पढ़ रहा है तो उसमें क्या बताया जा रहा है, क्या कहा जा रहा है, उस पाठ की जो है भाव क्या है, तो इन चीजों को समझने और ग्रहण करने की क्षमता का विकास करना, विद्यार्थियों में स्व अध्याय और मौन वाचन, स्व अध्याय मतलब खुद से पढ़ना, मौन वाचन मतलब बिल्कुल शांत होकर मन में पढ़ने की जो आदत है उसका विकास करना। इसके अलावा व्याकरण के जो नियम है, रस हैं, अलंकार है आदि से परिचित कराने के लिए भी हिंदी भाषा शिक्षण की आवश्यकता है। विद्यार्थियों में अभिनय और संवाद की योग्यता का विकास करने के लिए तो अभिनय तो इस स्तर पे हम देखते हैं कि बच्चा जो है अध्याय है या कोई भी सामाजिक मुद्दा है उसको आपस में संवाद करते हैं या नाटक के माध्यम से उसको, उसका अभिनय करके सबके सामने उसको प्रस्तुत करते हैं। तो इस स्तर पे भी देखते हैं कि बच्चे अपने विचारों को अभिव्यक्त कर रहे हैं तो उनकी वाचन की जो क्षमता है, अभिव्यक्ति की जो क्षमता है उसका विकास हो रहा है। विद्यार्थी अपने विचारों को सही और स्पष्ट रूप से लिखकर अभिव्यक्त कर सकें, इसलिए आवश्यकता है इस स्तर पर। विद्यार्थियों में निबंध, पत्र, अनुच्छेद, संवाद आदि लिखने की कला में निपुणता पैदा करने के लिए आवश्यकता है। तो इसलिए आप इस स्तर पे देखते होंगे कि व्याकरण में अक्सर आपको संवाद लिखना पड़ता है, पत्र लिखना पड़ता है, ठीक है, अनुच्छेद लिखने के लिए आता है, निबंध लिखने के लिए आता है, ठीक है, ताकि आपकी जो भाषाई जो कौशल है वो उसमें आपको निपुणता प्राप्त हो, ठीक है, आप सही तरीके से बोल सकें, सही तरीके से लिख सकें, सही तरीके से अपने विचारों को अभिव्यक्त कर सकें। उसके बाद जब हम आते हैं कक्षा ग्यारह और बारह, तो उस स्तर पर हिंदी शिक्षण की क्या आवश्यकता है? विद्यार्थियों को भाषा का अधिक से अधिक अध्ययन करने के लिए प्रेरित करने के लिए, ठीक है, उनको स्वरचित कविता, कहानी, पत्र आदि लिखने के लिए प्रेरित करना कि बच्चा अपने खुद से जो रचित जो कविता है, कहानी है, ठीक है, पत्र है, उसको लिख सके खुद से। पाठ्यक्रम की जो शब्दावली को ग्रहण करना, जो पाठ्यक्रम है, जो उसमें लिखे गए शब्द हैं, उसके अर्थ को ग्रहण करना, उसमें निहित भावों को समझना, उसको अभिव्यक्त करना, अपने विचारों को सही और स्पष्ट रूप से लिख कर बोलकर अभिव्यक्त करने की क्षमता का विकास करने के लिए इसकी आवश्यकता है। विद्यार्थियों में चिंतन प्रवृत्ति का विकास करना कि विद्यार्थियों में चीजों को देखें, पढ़ें, सोचें, समझें। अगर कोई कहानी पढ़ रहे हैं, कोई कविता पढ़ रहे हैं, तो इस चीज को सोचें कि जो कवि ने लिखा है, जो लेखक ने लिखा है, तो क्यों लिखा है, उस समय की समाज क्या था, क्या समस्याएँ थी, अपने इस कविता के माध्यम से या अपने इस कहानी के माध्यम से जो कवि है, लेखक है, क्या बताना चाह रहा है। तो चिंतन, सोचने, समझने की जो प्रवृत्ति है, चिंतन प्रवृत्ति का विकास करने के लिए। इसके अलावा विद्यार्थियों में समालोचना की प्रवृत्ति का विकास करना कि बच्चा जब भी कुछ पढ़े तो पढ़ने के साथ साथ उसके क्या गुण हैं, क्या दोष हैं, ठीक है, तो उसकी समालोचना की प्रवृत्ति का विकास करना। विद्यार्थियों में पाठ के रस भावों को समझने और ग्रहण करने की क्षमता पैदा करने के लिए, विद्यार्थियों में स्वाध्याय और मौन वाचन की आदत को विकसित करने के लिए, विद्यार्थियों को कविता के विविध पक्ष जो हैं, गद्य की विभिन्न विधाएँ हैं, उससे परिचित कराने के लिए आवश्यकता है भाषा शिक्षण की। विद्यार्थियों को हिंदी भाषा और उसके साहित्य का समान ज्ञान कराने के लिए हिंदी शिक्षण की, भाषा शिक्षण की आवश्यकता है।
तो हमने पढ़ा कि विद्यालय शिक्षा विद्यालय की अगर बात करें, विद्यालय स्तर की बात करें तो अलग अलग स्तरों पर हिंदी भाषा शिक्षण की क्या क्या आवश्यकताएँ हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।